आज के इतिहास पर नज़र डालते हैं आज के दिन वर्ष 1655 में शनी ग्रह के सबसे बड़े चांद टाइटन की खोज हुई थी टाइटन की खोज डच वेग्यानिक क्रिस्टियान हाईगिन्स ने की थी अपनी पत्रकारिता से अंग्रेजों की नीव हिला देने वाले सौतंतरता सेनानी गणेश शंकर विद्यार्थी का निधन आजी के दिन वर्ष 1931 में हुआ था गणेश शंकर विद्यार्थी ने क्रांतिकारी साप्ताइक पत्रिका प्रताप की शुरुआत की थी गणेश शंकर को अपनी पत्रिका की वज़े से कई बार जेल भी जाना पड़ा वर्ष 1931 में कानपूर में हुए दंगों के दौरान कई लोगों की जान बचाते हुए गणेश शंकर विद्यार्थी भीड के गुस्ते का शिकार हो गय थे और उनका निधन हो गया था आज भी उन्हें कलम के सिपाही के रूप में याद किया जाता है तो डियने में आज इतना ही अब संडे ब्रेक का समय हो गया है अब आप से हमारी मुलाकात सोंवार को होगी जब हम और आप मिलकर नई उर्जा के साथ नए सब्ता की शुरुआत करेंगे तब तक आप खुश रहे, सुरक्षित रहे और अपनी सिहत का पयार रहे नमस्कार